पूरे राज्य में पुलिस बनकर लोगों को ठगने और चेन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम देने वाली हैदर अली गैंग पर पुलिस ने दिसंबर 2020 में मौका लगाया था। इस मामले में अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश एम एस आजमी ने दो आरोपियों को बेल मंजूर की है। जमानत पर रिहा हुए आरोपियों में यरखेड़ा कामठी निवासी शब्बीर अली सलीम अली और हैदरी चौक निवासी नादिर जैदी तालिब जैदी का समावेश है। आरोपियों की तरफ से अधिवक्ता रविंद्र राजकारने ने पैरवी की।
उल्लेखनीय है कि शहर में चेन स्नैचिंग की कई वारदातें होने के कारण crime ब्रांच ने युद्ध स्तर पर खोज अभियान चलाया था। शांतिनगर थाना अंतर्गत दही बाजार पुलिया पर महिला के गले से मंगलसूत्र उड़ाने के मामले में पुलिस ने उपरोक्त दो आरोपियों के अलावा गैंग के मुखिया डीबी कॉलोनी न्यू कामठी निवासी हैदर अली यूसुफ अली, मोहसिन रजा गुलाम रजा, यूसुफ अली अरीम अली, येरखेड़ा निवासी जासिम अली मेहंदी अली और मोहम्मद ओवैस मोहम्मद शाहिद को गिरफ्तार किया था। जांच के दौरान पता चला कि आरोपियों का लंबा crime रिकॉर्ड है। यह गैंग राज्य के अलग-अलग शहरों में नकली पुलिस बनकर लोगों को ठगती है और चेन स्नैचिंग की वारदातों को अंजाम देती है। इसीलिए दिसंबर 2020 में पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मौका भी लगा दिया। अधिकारी राजकारने ने न्यायालय को बताया कि शब्बीर और नादिर का इस घटना से कोई लेना देना नहीं है। वारदात के समय दोनों घटनास्थल पर मौजूद भी नहीं थे। न तो उनसे कोई माल जब्त हुआ है और न गवाह ने उनकी पहचान की है। सरकारी वकील ने जमानत का विरोध करते हुए बताया कि कोल्हापुर सहित अन्य शहरों में दर्ज हुए मामलों में आरोपियों की सक्रिय भूमिका रही है, इसीलिए उन्हें मौका में भी आरोपी बनाया गया। दोनों पक्षों की जिरह के बाद न्यायालय ने आरोपियों को सशर्त जमानत मंजूर की।